Bollywood superstar Salman Khan इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म सिकंदर को लेकर काफी चर्चा में बने हुए हैं। उनकी एक्शन फिल्म हमें 2025 में देखने को मिलने वाली है और फैंस salman khan की आने वाली फिल्मों का काफी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि salman khan की पिछली कुछ फिल्में बॉक्स ऑफिस पर कुछ ज्यादा कमाल नहीं कर पाई है, जिसमें राधे किसी का भाई किसी की जान और टाइगर 3 शामिल है। यह तीनों ही फिल्में फैंस को कुछ ज्यादा पसंद नहीं आई और यह फिल्में बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। वहीं दोस्तों, अब salman khan film Sikandar से बॉक्स ऑफिस पर काफी बड़ा कमबैक करने के लिए तैयार हैं। इस फिल्म को साउथ के जाने माने डायरेक्टर AR Murugadoss direct कर रहे हैं, जिन्होंने आमिर खान की फिल्म गजनी को भी डायरेक्ट किया था। लेकिन दोस्तों, salman khan की अब एक और नई फिल्म को लेकर काफी बड़ा अपडेट सामने निकल कर आ रहा है। बॉलीवुड के पार्टनर यानी salman khan और govinda जल्द ही हमें एक और कॉमेडी फिल्म में दिखाई देने वाले हैं। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि साल 2007 में रिलीज हुई फिल्म पार्टनर लोगों को काफी ज्यादा पसंद आई थी। इस फिल्म में govinda और salman khan की जोड़ी को लोगों ने काफी ज्यादा पसंद किया था और यह जोड़ी आज भी पार्टनर के नाम से ही जानी जाती है। ऐसे में दोस्तों, खबर निकल कर आ रही है कि salman khan एक कॉमेडी फिल्म पर काम कर रहे हैं, जिसमें हमें govinda भी दिखाई दे सकते हैं। अगर वाकई में govinda इस फिल्म का हिस्सा बनते हैं तो 100% यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर काफी बड़ा कारोबार करेगी। लेकिन अभी यह सिर्फ र्यूमर्स हैं। अभी इस फिल्म को लेकर फिल्म के मेकर्स की तरफ से कोई भी अनाउंसमेंट नहीं किया गया है। अब देखना होगा कि मेकर्स कब तक इस फिल्म का अनाउंसमेंट करते हैं। वैसे दोस्तों, आपकी क्या राय है, सलमान और govinda को एक साथ किसी कॉमेडी फिल्म में काम करना चाहिए या नहीं? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।